यह तो हम सभी जानते हैं कि शरीर की कार्य प्रणाली को सुचारू रूप से चलाने के लिए कई तरीके के मिनरल्स व विटामिन्स की जरूरत होती है। इन्हीं विटामिन्स में से एक है विटामिन डी। विटामिन डी आपके संपूर्ण स्वास्थ्य को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। विटामिन डी सिर्फ शरीर में कैल्शियम को बेहतर तरीके से ऑब्जर्व करने में मदद ही नहीं करता, बल्कि यह मसल सेल्स की ग्रोथ, स्केलेटल सिस्टम के रखरखाव और इम्यून सिस्टम के लिए भी आवश्यक है। विटामिन डी का सबसे बड़ा स्रोत सूरज की किरणें हैं। इसके अलावा कुछ खाद्य पदार्थ व सप्लीमेंट के जरिए भी लोग विटामिन डी लेते हैं। हालांकि अगर आप लगातार विटामिन डी के सप्लीमेंट्स लेते हैं तो इससे शरीर में उसकी अधिकता हो जाती है। विटामिन डी की अधिकता कई तरीके की परेशानी की वजह भी बन सकती है। तो चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में कि शरीर में विटामिन डी की अधिकता होने पर क्या लक्षण नजर आते हैं। नंबर एक, पेट से जुड़ी समस्याएं होना। जब आप लगातार बहुत अधिक मात्रा में विटामिन डी का सेवन कर देते हैं तो इसका असर आपके डाइजेस्टिव सिस्टम पर नजर आता है। दरअसल विटामिन डी लेने से रक्त में कैल्शियम का स्तर बढ़ सकता है। उच्च कैल्शियम के स्तर के परिणाम स्वरूप आपको पेट में दर्द होना, भूख न लगना, उल्टी होना, कब्ज या दस्त अनुभव हो सकता है। कुछ लोगों को इस स्थिति में बार-बार पेशाब आने की समस्या भी होती है। नंबर दो, थकान महसूस होना। जब आपके शरीर में विटामिन डी की अधिकता होती है तो आप खुद को असहज महसूस करते हैं। बार-बार उल्टी, दस्त या कब्ज आपको परेशान कर सकता है, जिससे आपको लगातार थकान का एहसास होता है। यह देखा जाता है कि ऐसे लोगों का किसी भी काम में मन नहीं लगता और उनके शरीर में उत्साह या एनर्जी ना के बराबर होती है। नंबर तीन, भ्रम होना। विटामिन डी की अधिकता परिणाम स्वरूप अक्सर लोगों के मन में एक भ्रम की स्थिति पैदा होती है। उन्हें हमेशा ही कंफ्यूजन रहता है और वह कोई भी डिसीजन नहीं ले पाते हैं। यह उच्च कैल्शियम के स्तर के परिणाम स्वरूप भी प्रतीत होता है, जो विटामिन डी की उच्च खुराक का कारण बन सकता है। नंबर चार, बहुत अधिक प्यास लगना। चूंकि शरीर में विटामिन डी की अधिकता कहीं ना कहीं डिहाइड्रेशन की वजह भी बनती है, जिसके कारण व्यक्ति को बहुत ज्यादा प्यास लगती है। हो सकता है कि आप बार-बार पानी पिएं लेकिन फिर भी आपकी प्यास ना बुझे। नंबर पांच, कैल्शियम डिपॉजिट होना। यह शरीर में विटामिन डी की अधिकता का सबसे बड़ा संकेत है। दरअसल विटामिन डी का एक काम शरीर में कैल्शियम को अब्जॉर्ब करना होता है, लेकिन जब आप अधिक मात्रा में विटामिन डी का सेवन करते हैं तो इससे शरीर में कैल्शियम डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है। यह आपको बाहर से नजर भी आता है। कैल्शियम डिपॉजिट आपके शरीर के किसी भी अंग पर हो सकता है। इतना ही नहीं, कैल्शियम की अधिकता के कारण आपको किडनी स्टोन भी हो सकता है। नंबर छह, किडनी पर हो सकता है असर। बहुत अधिक विटामिन डी का सेवन किडनी इंजरी का कारण बन सकता है। कुछ मामलों में इससे किडनी फेलियर भी हो सकता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि शरीर में बहुत अधिक विटामिन डी होने से कैल्शियम का उच्च स्तर हो सकता है, जिससे बहुत अधिक पेशाब और किडनी के कैल्शियम के माध्यम से पानी की कमी हो सकती है। यहाँ दिलचस्प बात यह है कि विटामिन डी की कमी भी किडनी को नुकसान पहुंचा सकती है। नंबर सात, विटामिन डी लेने से रक्त में कैल्शियम का स्तर बढ़ सकता है, जिसके कारण आपको पेट में दर्द होना, भूख न लगना, उल्टी होना, कब्ज या दस्त का अनुभव हो सकता है। दोस्तों, यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।